कोटाचिली की रामगजमंडी उफखंड में किसानों की परिशानी बढ़ती ही जा रही है एक और तेस सर्दी से फसलों को नुकसान हो रहा है वहीं दूसरी और किसान दिन भर यूरिया के लिए कतारों में लगकर परिशान हो रहे हैं यूरिया की किलत ने अब किसानों के परिशाने को और ज्यादा बढ़ा दिया है सुमवार को यूरिया के लिए महिलाओं ने भी घर का कामकाज छोड़ के खतारों में लगी हुई है फिर भी आवश्क्ता के अनुसार यूरिया उन्हें उपलाप्त नहीं हो पा रहा है अमेड कर चौराहे पर सुमवार से ही किसानों की लंबी कतारे देखने को मिली जिससे जवाम के स्थिती बन गई मौके पर पुलिस ने यातायाद को सुचारू करवाया और कतारों को नियंतरित किया वहीं बड़े बच्चे और महिलाएं यूरिया के लिए घंटो लाइनों में खड़े वे दिखाए दिये किसानों का कहना है कि फसल बुआई के बाद फसलों को यूरिया की ज़ुरत है समय पर यूरिया का छिड़काव नहीं होने पर फसले खराब हो जाएंगी वहीं यूरिया की कतारों में लगी महिलाओं ने कहा है कि सुबह से ही यूरिया के लिए कतारों में लगी हुई है घर का काम का छोड़कर यूरिया के लिए भटक रहे हैं अगर फसल को यूरिया नहीं मिला तो पूरी महनत खराब हो जाएगी और घर की जीवी का चलाना भी मुश्किल होगा